दोस्तों, आज के अपने इस बेहद ही रोचक वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुरली शर्मा के बारे में।
वजन इतना बढ़ गया था कि जान को खतरा था। ऑपरेशन करके सब चर्बी बाहर निकालनी पड़ी।
मुन्ना भाई एमबीबीएस वाले डॉक्टर मुरली प्रसाद शर्मा नहीं, हम बात कर रहे हैं एक्टर मुरली शर्मा के बारे में, जिनको आपने हिंदी फिल्मों के अलावा बहुत सारी तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा और मराठी फिल्मों में देखा होगा।
चलो चलो।
जिन फिल्मों में मुरली शर्मा हमें तरह तरह के किरदार निभाते हुए नजर आए, कभी वो हमें विलन बने हुए नजर आए, कभी कॉमेडी करते हुए नजर आए, कभी पुलिस वाले बने हुए नजर आए, तो कभी हमें एक किन्नर बने हुए नजर आए। उनकी एक्टिंग, उनके फेशियल एक्सप्रेशंस और डायलॉग बोलने का तरीका कुछ ऐसा है कि उनका अगर छोटा सा किरदार भी है तो भी मुरली शर्मा लोगों के दिलों पर अपनी एक अलग ही छाप छोड़ने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन मुरली शर्मा का यहाँ तक पहुँचने का जो सफ़र है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलों भरा रहा। लगभग तेरह साल तक मुरली शर्मा एकदम गुमनामी ज़िंदगी जीते रहे और फिल्मों में आने के लिए स्ट्रगल करते रहे। तब जाकर कहीं मुरली शर्मा को धीरे धीरे कुछ टीवी सीरियल्स में और बाद में फिल्मों में काम मिलना शुरू हो गया। ज़्यादातर लोगों को ये लगता है कि एक्टिंग बहुत ही आसान है और इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, लेकिन आप मुरली शर्मा, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंकज त्रिपाठी या ऐसे और भी बहुत सारे एक्टर्स के स्ट्रगल की कहानी सुनेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में कैसे कैसे दिन देखे हैं और इतना स्ट्रगल करने के बाद आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं मुरली शर्मा की कहानी। 9 अगस्त सन 1972 को आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में मुरली शर्मा का जन्म हुआ। उनके पिता ब्रजभूषण शर्मा एक मराठी परिवार से बिलोंग करते थे और उनकी मां पद्मा शर्मा एक तेलुगु परिवार से बिलोंग करती थीं। तो मुरली शर्मा का जो बचपन है वो मराठी और तेलुगु कल्चर में ही बीता। इस वजह से बचपन से ही मुरली शर्मा को मराठी और तेलुगु बोलना काफ़ी अच्छे से आने लगी थी। मुरली शर्मा के परिवार में उनके अलावा दो भाई और भी हैं। शुरुआती पढ़ाई उनकी गुंटूर में ही हुई और आगे चलकर मुंबई से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। और अपने कॉलेज के समय में मुरली शर्मा बहुत सारे प्लेज में और एक्टिंग में पार्टिसिपेट किया करते थे। उस समय मुरली शर्मा अपने कॉलेज के दोस्तों के साथ सिनेमा घर में जाकर बहुत सारी फिल्में देखा करते थे। खासकर से अमिताभ बच्चन और अनिल कपूर की फिल्में उन्हें बहुत अच्छी लगती और उनकी एक्टिंग उन्हें बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया करती। मुरली शर्मा ने अनिल कपूर की फिल्म तेजाब में उनकी एक्टिंग देखी और ये उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आई। आगे चलकर मुरली शर्मा ने यह डिसाइड किया कि उन्हें भी अपना कैरियर एक्टिंग में ही बनाना है। हालांकि मुरली शर्मा ने ये सोच तो लिया था, लेकिन ये सफ़र आसान नहीं होने वाला था। अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद मुरली शर्मा ने अपने माता पिता को कैसे भी करके मनाया और मुंबई के Roshan Taneja school of acting में डिप्लोमा के लिए एडमिशन ले लिया, जहां उन्होंने एक्टिंग की बारीकियां सीखी और काफ़ी हद तक एक्टिंग भी उन्हें आने लगी। लेकिन यहां से एक्टिंग सीखने के बाद और अपना डिप्लोमा कंप्लीट करने के बाद उनका स्ट्रगल अब शुरू हुआ और उसके बाद तेरह सालों तक मुरली शर्मा का स्ट्रगल चलता रहा कि उन्हें कोई ऐसा किरदार मिले कि लोग उन्हें पहचानने लगें। मुरली शर्मा उस समय मुंबई में दर दर भटकने लगे और बहुत सारे प्रोड्यूसर्स के दफ्तर के चक्कर लगाने लगे। सुबह से शाम तक मुरली शर्मा घर से जो बस की टिकट के और खाने के पैसे लेकर निकलते थे, शाम तक उनके वो सारे पैसे खर्च हो जाते, लेकिन उन्हें काम नहीं मिलता। और ऐसा कई दिनों तक murli Sharma के साथ चलता रहा, लेकिन उनके पिता ने उनके ऊपर कभी प्रेशर नहीं डाला कि वो इस काम को छोड़कर कोई और काम करने लगें। लेकिन ऐसा करते करते काफ़ी दिन हो गए थे और murli Sharma को भी अब अंदर से लगने लगा था कि उन्हें पैसे कमाने के लिए कुछ ना कुछ और ज़रूर करना चाहिए। तो उस समय murli Sharma ने एक्टिंग के अलावा असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर भी बहुत सारे लोगों से कांटेक्ट करना शुरू कर दिया कि कहीं पर भी कैसे भी करके उन्हें कुछ नहीं तो असिस्टेंट के तौर पर ही काम मिल जाए। और उस दौरान उन्होंने विधु विनोद चोपड़ा, महेश भट्ट और राहुल रवेल जैसे बहुत सारे डायरेक्टर्स को अप्रोच किया। यहाँ तक कि उस समय murli Sharma ने कुछ जगह पर डेली बेसिस पर काम किया, जहाँ सुबह से शाम तक काम करते और शाम को उन्हें डेली के पैसे मिल जाते, जिससे उस समय उनका थोड़ी बहुत खर्च तो चल जाता, लेकिन उनकी ना तो जॉब की स्टेबिलिटी थी और ना ही उनके कैरियर की स्टेबिलिटी थी। लेकिन इसके कुछ समय बाद murli Sharma को लगा कि ऐसे तो चीज़ें और ज़्यादा ख़राब हो रही हैं और एक्टिंग से तो वो बिल्कुल दूर ही होते जा रहे हैं। तो एक बार फिर से ये सारे काम छोड़ने के बाद उन्होंने एक्टिंग में ही अपने कैरियर के लिए फिर से ट्राई करना शुरू कर दिया। और ये लगभग सन उन्नीस सौ चौरानवे और पंचानवे के आसपास की बात है, जिस टाइम पर विनोद पांडे एक टीवी सीरियल रिपोर्टर के नाम से बना रहे थे, जिसमें एक बड़े रोल में शेखर सुमन और राजकिरण नजर आने वाले थे। तब उस समय इसके एक एपिसोड में murli Sharma को भी एक्टिंग करने का चांस मिला और उस समय murli Sharma को ऐसे और भी बहुत सारे टीवी सीरियल्स के अलग-अलग एपिसोड्स में छोटे-छोटे किरदार ऑफर होने लगे, जिनमें दूरदर्शन पर आने वाले TV serial Paltan, Guns and Roses, Siddharth, Laagi Tujhse Lagan, Mahayagya और रिश्ते जैसे ऐसे बहुत सारे टीवी सीरियल्स शामिल रहे। हालांकि murli Sharma फिल्मों में एक्टिंग करने के लिए आए थे, लेकिन जैसे तैसे उन्हें टीवी सीरियल्स में काम तो मिलने ही लगा था। और उनकी पर्सनालिटी और एक्टिंग कुछ ऐसी थी कि जितने टीवी सीरियल्स में वो नजर आते तो उनको लोग और ज़्यादा नोटिस करते और उन्हें काम और ज़्यादा मिलने लगता। आगे चलकर जी टीवी पर आने वाले एक बहुत ही पॉपुलर टीवी सीरियल रिश्ते के एक एपिसोड में उन्हें काम करने का मौका मिला, जहां इसके एक एपिसोड में murli Sharma हमें एक किन्नर बने हुए नजर आए और इसमें उनकी एक्टिंग को लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसी दौरान विक्रम भट्ट के साथ में भी उन्होंने सैटरडे नाइट्स के एक एपिसोड में काम किया था और विक्रम भट्ट ने murli Sharma को अपनी फिल्म राज में एक किरदार ऑफर किया। हालांकि सन 2002 में murli Sharma हमें फिल्म राज के पहले सन 2002 में ही फिल्म दिल विल प्यार व्यार में नजर आ चुके थे और अब जाकर murli Sharma को फिल्मों में छोटे-छोटे किरदार मिलना शुरू हो गया था। और आगे चलकर वो हमें फिल्म मकबूल, धूप, मैं हूं ना, मस्ती, ब्लैक फ्राइडे, मंगल पांडे, अपहरण और चॉकलेट जैसी बहुत सारी फिल्मों में नजर आए और इन फिल्मों में छोटे-छोटे किरदार ही काफ़ी थे murli Sharma को अपना टैलेंट दिखाने के लिए। सन 2007 में murli Sharma हमें फिल्म धमाल और ढोल में काफ़ी इंटरेस्टिंग किरदार निभाते हुए नजर आए और सन 2007 में ही murli Sharma ने हिंदी फिल्मों के अलावा तेलुगु में फिल्म अथिडी से अपना डेब्यू किया। महेश बाबू की इस तेलुगु फिल्म में murli Sharma हमें डबल रोल निभाते हुए नजर आए और उनकी एक्टिंग को यहाँ पर लोगों ने काफ़ी पसंद किया। और इसके बाद आगे चलकर murli Sharma को हिंदी फिल्मों के अलावा बहुत सारी तेलुगु फिल्में भी ऑफर होने लगीं।
जैसे हिंदी में वो हमें film Sunday, one two three, जाने तू या जाने ना, गोलमाल रिटर्न्स और ऐसी कई और पॉपुलर फिल्मों में बहुत सारे अलग अलग तरह के किरदार निभाते हुए नजर आए। तो वहीं तेलुगु में वो हमें चट्टम, ओ ओ सरवली और धोनी जैसी फिल्मों में नजर आए। सन 2009 में मुरली शर्मा ने Ashwini kalsekar से शादी की, जो भी हमें इसके पहले कुछ टीवी सीरियल्स और फिल्मों में नजर आ चुकी थीं। Ashwini kalsekar से murli Sharma की पहली बार मुलाकात हुई थी जब ये दोनों प्रकाश झा की फिल्म अपहरण में एक साथ काम कर रहे थे। आगे चलकर ये दोनों हमें सन 2008 में फिल्म गोलमाल रिटर्न्स में भी एक साथ नजर आए थे और 2009 में इन दोनों ने शादी कर ली थी। हालांकि Ashwini kalsekar की सन उन्नीस सौ अंठानवे में नितेश पांडे से पहले ही शादी हो चुकी थी, जो भी बहुत सारे टीवी सीरियल्स में काम कर चुके थे, लेकिन इन दोनों का सन 2002 में डिवोर्स हो गया था और Ashwini kalsekar ने सन 2009 में murli Sharma से दूसरी शादी की थी और तब से लेकर अभी तक ये दोनों एक दूसरे के साथ में बहुत खुश हैं। murli Sharma ने अपने कैरियर में आगे चलकर एक से बढ़कर एक बहुत सारी अलग-अलग भाषाओं की फिल्मों में काम किया और अभी तक वो अपने कैरियर में लगभग टोटल 130 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं। बॉलीवुड में डायरेक्टर रोहित शेट्टी के साथ में murli Sharma के काफ़ी अच्छे संबंध हैं। murli Sharma ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि जब उनके पास कुछ भी करने के लिए काम नहीं था तब रोहित शेट्टी का फ़ोन आया और उन्होंने murli Sharma को अपनी फिल्म में काम करने के लिए बुलाया। तो रोहित शेट्टी ने उन्हें ऐसे टाइम पर काम दिया जब उनके पास कोई भी फिल्म करने के लिए नहीं थी। और तब से लेकर अभी तक रोहित शेट्टी की लगभग हर एक फिल्म में murli Sharma या Ashwini kalsekar हमें जरूर नजर आती हैं। कुछ साल पहले ही murli Sharma के माता-पिता दोनों की ही मृत्यु हो चुकी है। murli Sharma थिएटर में काम करने वाले एक्टर हैं, इस वजह से अपने किरदार को फिल्म में वो बहुत अच्छे से निभाते हैं। और वैसे तो murli Sharma ने अपनी फिल्मों में कॉमेडियन, पॉजिटिव, नेगेटिव और ऐसे अलग-अलग तरह के किरदार निभाए हैं, लेकिन murli Sharma को सबसे ज़्यादा मज़ा फिल्मों में नेगेटिव किरदार निभाने में आता है। सन 2020 में आई फिल्म अला वैकुंठपुरमलो में वो हमें अल्लू अर्जुन के साथ में वाल्मीकि के किरदार में नजर आए थे, जिसमें उनकी परफॉर्मेंस को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था। murli Sharma बहुत ही सुलझे हुए और बिल्कुल डाउन टू अर्थ हैं और उनको लेकर अभी तक किसी भी प्रकार की कोई भी controversy सामने नहीं आई है। अपने खाली समय में किताबें पढ़ना, फोटोग्राफी और खाना बनाने का उन्हें बहुत ज़्यादा शौक है। murli Sharma और Ashwini kalsekar दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं, लेकिन इनके अभी तक कोई भी बच्चे नहीं हैं और आगे चलकर इनके बच्चे गोद लेने का प्लान है या कुछ और प्लान है, अभी इस बारे में कुछ पता नहीं है। ये दोनों हस्बैंड वाइफ अपनी अपनी पसंद की अलग-अलग तरह की फिल्मों में काम करते हैं। आखिरी बार ये दोनों साथ में हमें सन 2022 में आई रोहित शेट्टी की फिल्म सर्कस में नजर आए थे। murli Sharma अपनी ज़िंदगी में इतना स्ट्रगल करने के बाद फाइनली इस मुकाम पर पहुंचे हैं। इस वजह से उन्हें इस बात का बहुत अच्छे से अंदाज़ा है कि जब तक वो अच्छा काम करते रहेंगे तो लोगों की नज़रों में बने रहेंगे, लेकिन जिस दिन से उन्होंने अपने काम के साथ में लापरवाही करना शुरू कर दी, उसी दिन से वो फिल्मों से दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये तो बात हुई murli Sharma की लाइफ के बारे में। मुझे तो बहुत सारी फिल्मों में murli Sharma का काम काफ़ी पसंद आया है आपका उनके बारे में क्या कहना है, उनकी एक्टिंग आपको कैसी लगती है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो उसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और रोचक बातों के साथ।